हेलो दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही अमेजिंग सी, बहुत ही टेस्टी सी jelly milkybar की रेसिपी। तो इसे बनाना बेहद ही आसान है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। सबसे पहले मैं यहाँ ले रही हूँ थोड़ी सी jelly. तो आप देख रहे हैं इसे मैंने रफली चॉप कर लिया है और साथ ही साथ मैं ले रही हूँ White chocolate कंपाउंड और इसे भी मैं रफली चॉप कर लूँगी। यहाँ पर मैंने एक बार का यूज़ किया है और अब हम इसे डबल बॉयलर में मेल्ट कर लेंगे। आप चाहें तो माइक्रोवेव भी कर सकते हैं, पर यहाँ मैं डबल बॉयलर का यूज़ कर रही हूँ। और आप इसे अच्छे से हिलाते हुए मेल्ट करें। और जैसा कि मैंने अपनी पहली वीडियोस में भी काफ़ी बार बता चुकी हूँ कि जब भी हम Chocolate को मेल्ट करते हैं तब हमें बहुत ही ज़्यादा ध्यान देना होता है कि जो भी हम बर्तन यूज़ कर रहे हैं वो गीला नहीं होना चाहिए। तो आप देख रहे हैं यहाँ जो Chocolate है हमारी मेल्ट हो चुकी है। और ये जो सिलिकॉन मोल्ड मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ ये ऑनलाइन आपको बहुत ही ईजिली मिल जाएगा। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दे दूँगी। और यहाँ पर Chocolate को हमने अच्छे से फैलाते हुए सेट करना है। रिसेंटली मैंने अपने चैनल पर Chocolate बबली की रेसिपी शेयर करी है। अगर आप जानना चाहते हैं कि Chocolate बबली हमने बिना मोल्ड के कैसे बनाई है तो उसका लिंक मैं आपको अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो ये आप देख रहे हैं कि बहुत ही अच्छे से हमने यहाँ पे Chocolate को सेट कर लिया है। और ऊपर से हम ऐड करेंगे जो हमने पहले ही चॉप करके रखी हुई थी अपनी jelly. बहुत ही कलरफुल सी, कितनी सुंदर लग रही है ना देखने में, बहुत ही कलरफुल सी और बहुत ही टेस्टी हमारी Chocolate बनके तैयार हो जाएगी। तो इस तरह हमने इसे सेट कर दिया है। अब इसे एक बारी टैप करेंगे, जो Chocolate है अच्छे से सेट हो जाएगी और इसे फ्रिज में सेट करने के लिए रख देंगे। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं हमने इसे फ्रिज में रख दिया था और तो बहुत ही बढ़िया सी हमारी milkybar, jelly milkybar chocolate बनके रेडी हो चुकी है। तो आप भी इसे घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही अमेजिंग सी रेसिपी है। आप भी इसे अपने घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए, बच्चे बहुत ही शौक से खाने वाले हैं। जल्दी मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक अपना ध्यान रखें, घर पे रहें। Take care, bye bye.